Hello friends, welcome back to another video. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे delhi sultanate की Tughlaq dynasty के बारे में। प्रीवियसली हम दो डायनेस्टी डिस्कस कर चुके हैं delhi sultanate की। The first was the slave dynasty and the second was the Khalji dynasty. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Tughlaq dynasty, जिसका टाइम पीरियड 1320 से लेकर 1414 तक था। So let's start the video. अब Tughlaq dynasty का जो फाउंडर था that was Ghiyasuddin Tughlaq. इसका टाइम पीरियड था 1320 से लेकर 1325 तक। इसका जो रियल नेम था that was Ghazi Malik. इसने ये डायनेस्टी फाउंड की थी Ghiyasuddin Tughlaq ने खुशराव खान को मारने के बाद 1320 में। ठीक है, खुशराव खान आपको पता होगा, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, he was the last Khalji ruler. ठीक है, इसको मार के ये थ्रोन के ऊपर आ गया था 1320 में। Ghiyasuddin Tughlaq का एक बेटा था जिसका नाम था जोना खान। इसने Warangal भेजा था इसको Warangal के रूलर के खिलाफ लड़ने के लिए। इसने जो Warangal का रूलर था प्रतापरुद्र, उसको हराया और वापस एक रिच बूटी के साथ आया। Booty was basically a term used in ancient and medieval periods. It was basically जो uh, लूटपाट का सामान लेकर आया करते थे ये लोग वापस, जैसे पैसा, सोना, कुछ भी, anything that was known as booty, उसको बूटी बोलते थे। इसमें सोल्जर्स, जो सोल्जर्स होते थे उनका भी शेयर होता था, जो किंग होता था उसका भी शेयर होता था। अब ये जो शेयर होता था ये वेरी करता रहता विद किंग टू किंग, कोई किंग बढ़ा देता था, कोई किंग घटा देता था। इसने एक फोर्ट बनाया था, Tughlaqabad Fort, Tughlaqabad Fort, ठीक है, ये दिल्ली के पास है। एक सिटी भी बनाई थी इसने, तुगलकाबाद जिसका नाम था। बेसिकली दिल्ली की सेवन सिटीज़ है, मैं आपको शायद दूसरी वीडियो में मैंने आपको बताया था। उसमें से एक सिटी जो दिल्ली की है वो है तुगलकाबाद, और ये सिटी किसने बनाई थी? Ghiyasuddin Tughlaq ने। ये दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने irrigation works को शुरू किया था। अब Ghiyasuddin Tughlaq की डेथ हो जाती है 1325 में, और बोला जाता है डेथ कैसे हुई थी, एक pavilion होता है उसके ऊपर जब ये ट्रेवल कर रहा होता है तो वो कोलैप्स कर जाता है और ये मर जाता है। अब कुछ हिस्टोरियंस बोलते हैं जैसे इस्माइल, वो ये बोलते हैं कि ये जो कोलैप्स हुआ था pavilion, ये उसके बेटे की एक चाल थी। बेटा कौन था? जोना खान। उसकी एक चाल थी ये, ताकि वो अपने पिता को मार के खुद थ्रोन पर आ सके। ठीक है, ये भी हम देखेंगे, आगे चलते हैं। उसके बाद आता है Muhammad bin Tughlaq. इसकी डेथ के बाद, Ghiyasuddin Tughlaq की डेथ के बाद आता है Muhammad bin Tughlaq. इसका टाइम पीरियड होता है 1325 से लेकर 1351 तक। इसका नाम बेसिकली होता है Ulugh Khan, इसको जोना खान भी बोलते थे। ऐसा माना जाता है कि इसने ट्रेचरसली अपने पिता को मारा और थ्रोन के ऊपर चढ़ गया एज Muhammad bin Tughlaq, मीन्स इसने टाइटल लिया Muhammad bin Tughlaq का। इसने बहुत सारे एम्बिशियस रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए, स्कीम्स इंट्रोड्यूस की, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए in the field of administration, in the fields of economics, but end result ये था कि ये सारे एक्सपेरिमेंट्स फेल हो गए मिजरेबली, because ऐसा बोला जाता है कि अपने समय से बहुत आगे काम कर रहा था। उस समय इतनी सारी इंप्रूवमेंट्स नहीं होनी चाहिए थी जितनी इसने कर दी। सो वो सारे एक्सपेरिमेंट्स अल्टीमेटली फेल हो गए। बट वन थिंग is, ये बहुत ही ज़्यादा टॉलरेंट था रिलीजियस मैटर्स में।
ओके, इसने डिप्लोमेटिक रिलेशंस मेंटेन करके रखे थे फॉर ऑफ कंट्रीज से, जैसे इजिप्ट, चाइना, ईरान, इन सब कंट्रीज़ के साथ इसने अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस मेंटेन किए थे और अपने डिप्लोमेटिक मिशंस को भेजा करता था इन कंट्रीज़ में। ठीक है, कुछ कंटेम्प्रेरी राइटर्स थे जो इसके टाइम पे हुआ करते थे, जैसे इस्माई, बर्नी, इब्ने बतूता। ये इसकी जो पर्सनैलिटी थी उसको जज करने में असफल रहे, मतलब कि उसकी करेक्ट पिक्चर को पोर्ट्रे नहीं कर पाए अपनी बुक्स में, अपनी थॉट्स में। ये अकेला इकलौता दिल्ली का सुल्तान था जिसको बढ़िया एजुकेशन मिली थी, लिटरेरी, रिलीजियस और फिलोसफिकल, हर तरह की एजुकेशन इसको मिली थी। He was very educated person. अब इसने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए थे, जैसे मैंने आपको बताया फील्ड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन में, इकोनॉमिक फील्ड में, वो उन एक्सपेरिमेंट्स को हम देखते हैं वन बाय वन। तो पहला एक्सपेरिमेंट इसने किया था, that was the transfer of capital. Okay, इसने कैपिटल को ट्रांसफ़र किया था दिल्ली टू दौलताबाद, क्योंकि इसको लगता था कि जो दिल्ली है दैट इज़ वन थिंग, वो बहुत ज़्यादा क्लोज है नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के, और दूसरी बात ये सदर्न इंडिया पे कंट्रोल करना चाहता था, सदर्न इंडिया पे। तो उसको लगा कि जो सदर्न इंडिया के पास की कैपिटल होगी उसके वहाँ से वो ज़्यादा बेहतर तरीके से उस चीज़ को कंट्रोल कर पाएगा सदर्न इंडिया को। इसलिए उसने दिल्ली से कैपिटल को मूव किया देवगिरी में, और देवगिरी का नाम इसने बदल के रख दिया दौलताबाद। ठीक है, तो कहा जाता है कि ये दौलताबाद इसकी सेकेंड कैपिटल थी। अब ये जो कैपिटल मूव करने का इसका एक्सपेरिमेंट था, ये बहुत ही अनसक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट रहा। पहली बात तो ये फेल क्यों हुआ? पहली बात तो ये जो आ, ये जो साइट थी देवगिरी की, दौलताबाद की, ये नदर्न इंडिया से 1500 किलोमीटर्स दूर थी। ठीक है, अब वहाँ से ये सदर्न इंडिया को तो कंट्रोल कर सकता था, लेकिन नॉर्थ को कंट्रोल करना वहाँ से मुश्किल हो गया। जो वेस्टर्न फ्रंटियर्स थे इसके, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस के ऊपर मंगोल्स बार बार अटैक करते थे, तो उस चीज़ को ये प्रोटेक्ट नहीं कर पाया वहाँ से। और दूसरी गलती इसने क्या कर दी वहाँ पे, इसने कोर्ट को तो मूव किया ही किया, नॉबल्स को, पॉपुलेशन को, सबको कहा कि तुम सब भी मूव करो। ठीक है, सबको अपने बैग एंड बैगेज उठाए और मूव कर दिया भाई। 1500 किलोमीटर पैदल चल के गए वहाँ पर। गर्मी का समय था, काफ़ी हार्डशिप हुई, लॉन्ग डिस्टेंस था, बहुत सारे लोग रास्ते में मर भी गए उस वजह से। और जिन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के इस ऑर्डर को अपोज किया उनको तो उसने सुप्रेस कर दिया बुरे तरीके से। ठीक है, हालांकि इसने कुछ अच्छे मेजर्स भी किए, जैसे रास्ते में रेस्ट हाउसेज, खाने का बंदोबस्त वगैरह भी किया, आ, लोगों की छाया के लिए पेड़ भी लगाए, but hardly it can be notice कितनी जल्दी पेड़ उग पाए होंगे। तो काफ़ी अच्छे मेजर्स भी लिए, लेकिन अल्टीमेटली ये स्कीम भी उसकी फेल होगी। ठीक है, जब उसने देखा कि स्कीम फेल हो गई, इसने बोला लोगों को चलो भाई अपना सामान उठाओ और दिल्ली वापस चलो। Once again Delhi was made the capital of the kingdom of the Delhi Sultanate. एक बार फिर से दिल्ली को कैपिटल बना दिया गया, लेकिन अब दिल्ली एक डिसर्टेड टाउन था।
ठीक है, तो आगे मूव फॉरवर्ड करते हैं। दूसरा एक्सपेरिमेंट जो Muhammad bin Tughlaq ने किया था, that was the introduction of token currency. उस टाइम पे इसने टोकन करेंसी इंट्रोड्यूस की थी। बेसिकली हुआ क्या था उस टाइम पे, गोल्ड की बहुत ज़्यादा ग्लोबली कमी आ गई थी, तो इसने सोचा कि चलो क्यों ना टोकन करेंसी इशू करते हैं, टोकन कॉइन्स इशू करते हैं जो कि ब्रास और कॉपर के होंगे। ठीक है, और इनको जो रॉयल ट्रेजरी होती है, सेंट्रल ट्रेजरी होती है, उसमें से एक्सचेंज किया जाएगा सिल्वर कॉइन्स के बदले में। बेसिकली एक बंदा था कुबलई खान, ये चाइना का बंदा था, इसने उस टाइम पे पेपर मनी इशू की थी चाइना के अंदर। तो ये Muhammad bin Tughlaq जो था, इसने उस चीज़ को कॉपी करने की कोशिश की। अब ये एक्सपेरिमेंट फेल क्यों हुआ? पहला तो ये जो फॉर्जिंग ऑफ कॉइन्स थी, जो नकली कॉइन्स लोग बनाते थे, उस चीज़ को ये रोक नहीं पाया। जो गोल्ड स्मिथ्स थे उन्होंने बहुत ही लार्ज स्केल के ऊपर कॉइन्स को फॉर्ज करना शुरू कर दिया और नकली कॉइन्स बनाना शुरू कर दिए। अब इन सब चीज़ों का इम्पैक्ट क्या हुआ, जो नए कॉइन्स आ रहे थे वो मार्केट में एक्सेप्ट कर होना बंद हो गए। क्या होता था बेसिकली, जो फॉरेन मर्चेंट्स इंडिया में ट्रेड करने के लिए आते थे वो इन कॉइन्स, ये टोकन करेंसी की मदद से इंडियन प्रोडक्ट्स को खरीद लेते थे, लेकिन जब उनको अपने प्रोडक्ट्स बेचने होते थे वो इस करेंसी को रिफ्यूज़ कर देते कि हम ये करेंसी भाई नहीं लेंगे, हमें गोल्ड दो। तो इस वजह से जो ट्रेड था वो स्टैंड स्टिल पे आके रुक गया, मतलब कि एक पॉइंट पे आके रुक गया, टोटल क्योस हो गया, कोलैप्स हो गया। तो दूसरे का चक्कर क्या हुआ, इसने टोकन करेंसी को जो था वो डिसकंटिन्यू कर दिया। इसने कहा कि अब तो जो टोकन करेंसी है उसको हम रोक रहे हैं, आगे नहीं बनाएंगे। और जिन लोगों के पास ये करेंसी थी उनको प्रॉमिस किया कि आप लोग आइए, इसके बदले मेरे से सिल्वर कॉइन्स लेके जाइए, जो कॉपर कॉइन्स आपके पास हैं उसके बदले मेरे से सिल्वर कॉइन्स लेके जाइए। अब इसका नुकसान क्या हुआ ट्रेजरी के ऊपर, ट्रेजरी एम्प्टी हो गई, लोगों के पास बहुत ज़्यादा ये कॉइन्स थे, तो इन्होंने फिर क्या किया, हाँ तो जो लोगों के पास कॉइन्स थे कॉपर के वो सब लेके आ गए सिल्वर कॉइन्स को एक्सचेंज करवाने के लिए। तो जो ट्रेजरी थी उसके ऊपर बहुत बुरा असर पड़ा। तो इसके बाद उसने कुछ फाइनेंशियल रिफॉर्म्स लिए ट्रेजरी को रिकवर कराने के लिए, वो हम आगे देखेंगे। ठीक है, तो I hope यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। तो आगे देखते हैं। अब तीसरा एक्सपेरिमेंट इसने क्या किया, दोआब में टैक्स लगा दिया। दोआब एक फर्टाइल लैंड थी बहुत ज़्यादा, गंगा और यमुना के रिवर्स के बीच में जो लैंड है उसको दोआब कहते हैं हम, वो बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल लैंड हुआ करती थी, तो वहाँ पे उसने भारी टैक्स लगा दिया। तीन रीजंस थे इस एक्सपेरिमेंट के। ठीक है, पहला तो ये था कि ये कॉन्कर करना चाहता था होल ऑफ द इंडिया को और सेंट्रल एशिया को भी, और इसके लिए इसे एक बहुत बड़ी आर्मी चाहिए थी, बहुत लार्ज आर्मी चाहिए थी, जिसके लिए उस आर्मी को वो सैलरी भी देना चाहता था, और सैलरी देने के लिए उसका पैसा नहीं था, तो इसलिए टैक्सेशन इसने दुआ में लगाई ताकि इसके पास पैसा आए और ये सैलरी दे पाए लोगों को, जो आर्मी है उसकी उसको सैलरी दे पाए। और सेकंड इसका रीज़न ये था, जो इसकी फाइनेंशियल डिफिकल्टीज, जो पीछे इसने एक्सपेरिमेंट किए थे उसकी वजह से जो फाइनेंशियल डिफिकल्टीज आ गई थी, जो ट्रेजरी के ऊपर स्टेन पड़ गया था, उस चीज़ को रिकवर करने के लिए इसने ये एक्सपेरिमेंट किया था।
इस वजह से इसने लैंड रेवेन्यू इंक्रीज कर दिया दोआब में, ठीक है। अब ये एक्सपेरिमेंट फेल क्यों हो गया? पहली बात तो ये, ये जो रेवेन्यू इसने इम्पोज किया था ये काफ़ी एक्सेसिव था, बहुत ज़्यादा था और एक आर्बिट्रेरी स्टेप्स था फार्मर्स के ऊपर जो उनको पसंद नहीं आया। अब फार्मर्स ने रेवेन्यू देना बंद कर दिया, भाग गए वो, बैंडिट बन गए, लुटेरे बन गए और फिर इसने क्या किया, उनको चेज़ करना शुरू किया और उनको पकड़ के मारा। और उसी टाइम पे जब इसने ये रेवेन्यू इम्पोज किया था फार्मर्स के ऊपर, टैक्सेशन इम्पोज की थी, उसी टाइम पे एक फेमाइन आ गया दोआब में, जिसकी वजह से कंडीशन बहुत ज़्यादा वर्स होगी, क्रॉप्स फेल होना शुरू होगी, फार्मर्स के पास पैसा नहीं रहा रेवेन्यू देने के लिए, उसकी वजह से कंडीशन और वर्स हो गई। इसका इम्पैक्ट क्या हुआ, जो पीजेंट्स थे उन्होंने रिवॉल्ट करना शुरू कर दिया। There was a serious peasant revolts in the area. जो फार्मर्स थे, जैसे मैंने आपको पहले बताया, वो विलेजेस से भाग गए और बैंडिट्स बन गए, लुटेरे बन गए। ओके, सो आगे देखते हैं। उसके बाद इसने एक चौथा एक्सपेरिमेंट किया, दैट वाज एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स। अब जब इसने देखा कि सारे एक्सपेरिमेंट्स फेल हो गए, ट्रेजरी एम्प्टी हो गया, दोआब में टैक्सेशन लगाया वो कामयाब नहीं हुआ, तो अब क्या करूँ मैं? तो इसने उस टाइम पे सोचा कि चलो ठीक है, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स लाते हैं, शायद एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन बढ़े, उससे मुझे थोड़ा पैसा आ जाए, ठीक है। इसने फाइनली ये रियलाइज़ किया कि एडुकेट रिलीफ मेजर्स तो हमें देने पड़ेंगे, एग्रीकल्चर को प्रमोट करना पड़ेगा अगर ट्रेजरी को वापस बढ़ना है, बढ़ाना है, लोगों की प्रॉस्पेरिटी को वापस लाना है। इसने एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया, that department was known as दीवाने कोही, ठीक है। ये बेसिकली एक एग्रीकल्चर का ही डिपार्टमेंट हुआ करता था, इसको बोला जाता है दीवाने कोही। इसने एक स्कीम लॉन्च की थी तकवी लोन्स की। ये लोन्स होते हैं बेसिकली कल्टीवेशन के लिए जो फार्मर्स को दिए जाते हैं ताकि वो अपने, अ, कल्टीवेशन को एक्सटेंड कर सकें, सीड्स वगैरह, फर्टिलाइजर्स वगैरह परचेज कर सकें, ठीक है। तो ये लोन्स इसने इशू किए इस बिलीफ में कि प्रोडक्शन बढ़ेगी तो पैसा भी बढ़ेगा। स्टेट के अंडर एक मॉडल फार्म बनाया गया जिसके अंदर एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए जाते थे कि किस तरह से क्रॉप्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जाए, कौन सी क्रॉप्स लगाई जाए एंड मैनी मोर थिंग्स। ये फार्म एस्टेब्लिश किया गया था 64 स्क्वायर माइल्स के अंदर। गवर्नमेंट ने इसके लिए 70 लाख टंकास खर्च किए थे। इस एक्सपेरिमेंट को फर्दर कंटिन्यू किया था फिरोज शाह तुगलक ने, ठीक है। तो आगे देखते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक की जो डेथ, अ, हेल्थ थी वो बहुत ही ख़राब होगी 1351 में और उसकी डेथ हो जाती है उस टाइम पे। इसकी डेथ पे एक राइटर होता है बडौनी, हिस्टोरियन, वो बोलता है कि सुल्तान was freed from the people and the people were freed from the sultan. ये लाइन कही गई है बडौनी के द्वारा। एक मोरक्कन ट्रैवलर था इब्ने बतूता, ये इसकी कोर्ट में आया था, इसी के टाइम पे भारत इसने विजिट किया था। इसको काफ़ी टाइटल्स दिए गए हैं इसके ये जो कंटेम्प्रेरी राइटर्स हुआ करते थे उस टाइम पे, जैसे कि वाइजेस्ट फूल बोला गया है इसे, पागल बादशाह बोला गया है, अनफॉर्चुनेट आइडियोलॉग बोला गया है, इसको प्रेडेसर ऑफ द अकबर भी बोला गया है इंटेलेक्चुअल और रिलीजियस मैटर्स में, ठीक है, because he was very tolerant, he was very liberal in his outlook. Ibn Battuta ने इसको बोला है एन इल स्टार्ड आइडियलिस्ट, ओके, और एडवर्ड था-, एडवर्ड थानस ने इसको बोला प्रिंस ऑफ मोनियर्स। तो ये थोड़ी बहुत टर्म्स याद रख लीजिएगा, कभी-कभी एग्जाम्स में पूछ ली जाती हैं।
ओके, सो आगे देखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट रूलर आता है फिरोज शाह तुगलक, ठीक है। ये 1351 से 1388 तक रूल करता है। अब जो पहले रूलर्स थे वो तो अपनी पर्सनल एम्बिशंस, अपनी पर्सनल कैलिबर के दम के ऊपर राजा बने थे, लेकिन फिरोज शाह तुगलक की यूनिक डिस्टिंक्शन थी एक, इसको सुल्तान नॉबल्स ने बनाया था। नॉबल्स ने इसे चुनकर सुल्तान बनाया था, तो ऑब्वियसली ये उन्हीं के लिए काम करेगा, उनके नक्शे कदम पर चलेगा। इसने एक बुक लिखी थी that was known as Futuhat Firoz Shahi, ठीक है। इसका एक प्राइम मिनिस्टर हुआ करता था वजीर, जिसका नाम था खान जहान मकबूल। ये एक तेलुगु ब्राह्मण कन्वर्ट था जिसने सुल्तान को उसकी एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत मदद की और इसने delhi sultanate को एक नई हाइट्स के ऊपर लेके गया इकोनॉमिक फील्ड में। ओके, अब मिलिट्री कैंपेन्स की बात करते हैं तो फिरोज शाह तुगलक को एक बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम से ही जो delhi sultanate थी वो डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो गई, तो उसे delhi sultanate को जोड़ के रखना था। ये इसके सामने एक सबसे बड़ा टास्क था, क्योंकि उस टाइम पे क्या हो रहा था कि बहुत सारे रूलर्स ने अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया था और एक इंडिपेंडेंट किंगडम कार्व आउट कर लिया था delhi sultanate से। अब इसने सोचा कि भाई सदर्न इंडिया पे कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि नदर्न इंडिया खुद ही टूटना शुरू हो गया था। तो इसने सोचा कि मुझे अपनी जो फोकस है वो नदर्न इंडिया पे रखना चाहिए, सदर्न इंडिया को अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ देना चाहिए। इसने बंगाल के खिलाफ दो अनसक्सेसफुल एक्सपीडिशंस लॉन्च की थी। उसके बाद क्या हुआ, जो बंगाल था इसके कंट्रोल से निकल गया, ठीक है, और वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट बन गया। इसने जजनगर के खिलाफ भी एक एक्सपीडिशन लॉन्च की थी, दैट वाज सक्सेसफुल, और वहाँ से इसने बहुत ही ज़्यादा बूटी एक्वायर की थी टेम्पल्स को लूट लूट कर। नगरकोट के खिलाफ भी इसने एक एक्सपीडिशन लॉन्च की थी और उसके रूलर्स जो थे उनको भी मजबूर कर दिया था कि ट्रिब्यूट्स पे करने पड़ेंगे तुम्हें। इसने 1300 संस्कृत मैनुस्क्रिप्ट्स कलेक्ट की थी ज्वालामुखी टेम्पल से और उनको इसने ट्रांसलेट करवाया था पर्शियन लैंग्वेज में, ठीक है। सिंध रीजन में भी एक रिबेलियन हुआ था, उसको भी इसने क्रश किया वहाँ पे जाके। अब टैक्सेस की बात की जाए तो इसने इस्लामिक लॉ के हिसाब से ही टैक्सेस को लागू करवाया। जितने भी अन इस्लामिक टैक्सेस थे उन सबको ख़त्म किया। ये पहला सुल्तान था दिल्ली का जिसने जजिया इम्पोज किया था। जजिया यू शुड बी नोइंग एक रिलीजियस टैक्स होता है जो इंश्योर करता है कि आपको फ्रीडम ऑफ वर्शिप होगी, जो नॉन मुस्लिम्स के ऊपर इम्पोज किया जाता है, जो रूलर खुद इम्पोज करता है कि हम तुम्हें प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उसके बदले में तुम हमें जजिया दो। That was a religious tax. ये पहला सुल्तान था दिल्ली का जिसने इरिगेशन टैक्स इम्पोज किया था। अब इरिगेशन टैक्स इम्पोज इसने इसलिए किया था क्योंकि इसने बहुत सारे इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की थी, बहुत सारे कैनल्स खुदवाए थे, इस वजह से इसने इरिगेशन टैक्स लागू किया था ताकि उसकी जो फाइनेंसिंग हो सके, जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। कुछ 28 आइटम्स के ऊपर स्पेशल टैक्स लगाया जाता था जो इसने अबॉलिश कर दिया क्योंकि वो इस्लाम के लॉ के खिलाफ था।
ओके, तो अगर एग्रीकल्चर की बात की जाए तो वैसे मैंने आपको पहले बताया इसने इरिगेशन टैक्स इंपोज किया था। ओके, सो दैट्स फाइन। इसने कैनाल्स और वेल्स को डग आउट किया था ताकि इरिगेशन को बढ़ावा मिले, एग्रीकल्चर की प्रोडक्शन बढ़े। अब इसके टाइम का जो लॉन्गेस्ट कैनाल था वो था 200 kilometres long and that was from Sutlej to Hansi. ठीक है, एक और कैनल था जो यमुना और हिसार के बीच में था। इसने अपने टाइम पीरियड में 1200 फ्रूट गार्डन्स दिल्ली के आसपास लगाए थे, जिससे इसको सालाना 1,70,000 टंकास का रेवेन्यू आता था इन 1200 फ्रूट गार्डन्स में से। इसने फैक्ट्रीज भी इस्टेब्लिश की थी दिल्ली में, और इन फैक्ट्रीज को बोला जाता था कारखानास, और इनके बीच में जो स्लेव, स्लेव्स हुआ करते थे इसके, उनको काम पे लगाया जाता था। इसने कुछ 300 नए टाउन्स बनवाए थे, जिनमें से जो फेमस है वो है फिरोज़ाबाद। ये फिरोज़ाबाद कहाँ पे है? ये रेड फोर्ट में है, दिल्ली के पास। ठीक है, आजकल इसको फिरोज शाह कोटला बोला जाता है, अगर आपको आपने न्यूज़ में सुना। ठीक है, तो आगे देखते हैं। In upcoming years there was further disintegration of the sultan. अब ये सल्तनत को बचा तो नहीं पाया, और जो आने वाले साल थे उसमें जो सल्तनत की डिसइंटीग्रेशन थी वो ज़्यादा बढ़ गई, बहुत ज़्यादा स्टेट्स ने अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करना शुरू कर दिया, बहुत सारी प्रोविंसेस ने रिवॉल्ट कर दिया। और उसके बाद क्या होता है, 1398 में तैमूर इंडिया पे इन्वेड कर देता है और वापस जाता है वो 1399 में। इस एक साल के दौरान, इस एक ईयर की ड्यूरेशन के बीच में ये दिल्ली को बुरी तरह से सैक करता है, प्लंडर करता है, लोगों को मारता है, बहुत सारा पैसा लूट के दिल्ली से ले जाता है वापस। ठीक है, इसकी वजह से जो delhi sultanate होती है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है। और जब ये तैमूर वापस जाता है तो अपने एक बंदे खिजर खान जिसका नाम होता है उसको अपॉइंट कर देता है यहाँ का गवर्नर। ठीक है, और जैसे ही वो वहाँ से जाता है तो वो तख्ता पलट कर देता है स-, ये अपना खिजर खान, और एक नई डायनेस्टी बना देता है जिसको हम बोलते हैं सैयद डायनेस्टी। उसको, उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। आगे चलते हैं। या that was it for today. तो आज की वीडियो में हमने कवर कर ली है Tughlaq dynasty के बारे में ऑलमोस्ट। अब कुछ जैसे आर्किटेक्चर होता है, कुछ आर्ट फॉर्म्स होते हैं, वो ऑब्वियसली हम थोड़ा-थोड़ा तो साथ में डिस्कस कर रहे हैं, but as a whole completely हम उस चीज़ को डिस्कस अभी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि आपको उसके लिए एक अलग से वीडियो मिले। क्योंकि अगर अलग से एक वीडियो मिलेगी तो एक कंटिन्यूटी में आपको सारा art and architecture, art form समझ में आएगा, तो आपके लिए एग्जाम में रिकॉल करना थोड़ा आसान हो जाएगा। तो इसलिए उसके लिए हम एक अलग से वीडियो बना देंगे। फिलहाल, अ, फिलहाल जो हमारा कॉन्सेंट्रेशन यही होगा इस टाइम पे कि हम delhi sultanate को एज ए होल उसके सारे रूलर्स को कंप्लीट कर लें, उसके बाद हम मुगल डायनेस्टी को पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हम आर्ट एंड आर्किटेक्चर लेंगे delhi sultanate और मुगल एम्पायर का एक अलग वीडियो में। तो आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर करिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज आपसे रुखसत लेते हैं इसी बात पे। So thanks for watching the video.